पार्ट 88 है ये Laxmikanth का। देखिए यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में जो आर्टिकल 74 में लिखा है, वैसे तो आर्टिकल 74, 75, 77, 78 में आपसे पहले भी बात कर चुका हूँ, लेकिन जब चूंकि यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात कर रही है और इंडिया में हम लोग को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की फंक्शनिंग को समझना है, तो आर्टिकल 74 में क्या लिखा है इनके रिस्पेक्ट में, 75 में क्या लिखा है, 77 में क्या लिखा है, 78 में क्या लिखा है, 88 में क्या लिखा है, nature of advice by ministers, appointment of ministers, इन सब चीज़ों के बारे में एक डिटेल एनालिसिस इस वीडियो में करेंगे। आगे बढ़ने से पहले ये किताब आई होप आपने खरीद ली होगी, मेरे साथ बैठ के पढ़ रहे हैं। वीडियो पे लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अब तक आपने नहीं किया है। अरे संविधान ने क्या बोला है इंडिया में, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, और ये पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट किसके नाम पे है, वेस्टमिंस्टर मॉडल। वेस्टमिंस्टर नाम की जगह है ब्रिटेन में। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम निकला कहाँ से, ब्रिटिश से निकला है, और उसी को हमने अडॉप्ट किया चूंकि हम ब्रिटिशर्स के अंदर गुलाम थे। अभी जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इंडिया में होते हैं, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हेड कौन करते हैं, prime minister. Prime minister is the real executive authority in our political administrative system, he is the real authority. जो प्रेसिडेंट है वो नॉमिनल अथॉरिटी है और जो प्राइम मिनिस्टर है वो रियल अथॉरिटी है, डी फैक्टो। अब आप बात करो principles of parliamentary system of government. देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के जो प्रिंसिपल्स हैं ना, वो पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस के हिसाब से होते हैं, और हमारे संविधान ने ये पूरी आज़ादी दी है हमारे पार्लियामेंट, पार्लियामेंट को कि उन प्रिंसिपल्स को अगर इन्यूमरेट करने की ज़रूरत है तो इन्यूमरेट किया जा सकता है। लेकिन क्लियरली बहुत सारी चीज़ें पार्लियामेंट्री सिस्टम किस तरीके से काम करेगा, मिनिस्टर्स की अपॉइंटमेंट में, ठीक है ना, जो एडवाइस वो देंगे उसके रिस्पेक्ट में, इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज़्यादा क्लियरली चीज़ें लिखी नहीं है। लेकिन 74 आर्टिकल में और 75 आर्टिकल में काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। जैसे 74 में status of council of minister के बारे में बता रखा है, 75 में appointment, tenure, responsibility, qualification, oath, salaries, allowances of minister, इसके बारे में कुछ बातें लिख रखी हैं। तो एक एक करके इन सारी चीज़ों को एनालाइज करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं article 74, council of ministers to aid and advise president. यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, there shall be a council of minister with the prime minister at the head to aid and advise the president who shall in the exercise of his functions act in accordance with such advice. ठीक है, तो आप देखिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में कहाँ लिख दिया, आर्टिकल 74। अब आर्टिकल 74 को जब हमने प्रेसिडेंट पढ़ा था हमने तब भी पढ़ा, जब हमने प्राइम मिनिस्टर पढ़ा था हमने तब भी पढ़ा, और अब जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स आया हम तब भी पढ़ रहे हैं। क्योंकि तीनों चीजों के साथ डील कर रहा है आर्टिकल 74। इसमें तीनों का नाम लिखा है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी है, प्रेसिडेंट भी है, प्राइम मिनिस्टर भी है। तो फिर से बता देता हूँ, एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है जिसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर। वो लोग आपस में मिल बांट मतलब बातचीत करके एक डिसीजन निकालेंगे, उस डिसीजन को प्रेसिडेंट के पास भेजेंगे और प्रेसिडेंट को उस डिसीजन के हिसाब से ही काम करना है।
और अगर मान लीजिए कोई एडवाइस आता है आपका council of ministers headed by prime minister की तरफ से प्रेसिडेंट के पास, तो क्या प्रेसिडेंट को उसको मानना ही मानना है? बिल्कुल प्रेसिडेंट को उसको मानना ही मानना है। लेकिन अगर प्रेसिडेंट को लगता है कि भाई उस एडवाइस में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट प्रोविजंस हो सकते हैं, इस टाइप की चीज़ें, तो उस केस में उस एडवाइस को प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास वापस भेज सकता है। वो लोग रिकंसीडर करेंगे और रिकंसीडर करके चेंज करके एडवाइस देते हैं, वही एडवाइस दोबारा देते हैं, तो उस केस में प्रेसिडेंट को मानना ही पड़ेगा। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज, the advice tendered by the ministers to the president shall not be inquired in into any court. यानी कि जो भी एडवाइस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने प्रेसिडेंट को दिए हैं उसकी कोई भी इंक्वायरी नहीं होगी कोर्ट में, ठीक है। मतलब कि ये जो मिनिस्टर्स ने प्रेसिडेंट को एडवाइस दिया ये एक एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है और इस एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी की इंक्वायरी नहीं कर सकती जुडिशरी, क्योंकि अगर इस तरीके की चीजों की इंक्वायरी करने की ताकत दे दी गई जुडिशरी की, तो भैया जुडिशरी तो फिर एग्जीक्यूटिव कामों में घुसने लगेगी। आपको मैंने बताया है ना, आपको मैंने बता रखा है कि जो हमारी गवर्नमेंट है, अगर आप देश के, तो उसके तीन पार्ट हैं, उसके एक है एग्जीक्यूटिव, एक है लेजिस्लेटिव और एक है जुडिशरी, और ये तीनों आपस में बराबर हैं, ये तीनों एक दूसरे की ताकत में इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। तो एग्जीक्यूटिव जुडिशरी की ताकत में इंटरफेरेंस नहीं कर सकता। उसके बाद एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटर एक लिमिट से आगे जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को बदलने की कोशिश करते हैं, तो जुडिशरी बीच में आ जाएगा, बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दे देगा 1973 केशवानंद भारती केस में। ओके, एग्जीक्यूटिव नियम कानून नहीं बना सकता क्योंकि वो सिर्फ लेजिस्लेचर बना सकता है, सबको बराबर की ताकत दी गई है। अभी एग्जीक्यूटिव को भी ताकत दी गई है, तो अब इस एग्जीक्यूटिव की ताकत में अगर जुडिशरी इंटरफेरेंस करने लगेगी तो वो भी सही नहीं है। तो ये जो ताकत है ना कि भैया जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स डिसीजन लेंगे वो प्रेसिडेंट के पास भेजेंगे, प्रेसिडेंट उनको मानेगा, वो जो डिसीजंस लिए गए हैं और जो एडवाइस दी गई है उसकी इंक्वायरी नहीं होगी कोर्ट में, यानी उसके ऊपर ये बहस नहीं हो सकती कि वो डिसीजन सही है या गलत है, दे दिए तो मतलब दे दिए। फिर बात करते हैं आर्टिकल 75 की, other provisions as to ministers. भैया आर्टिकल 75 में क्या बोला गया है, तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट बोला गया है, आप देखिए, the prime minister shall be appointed by the president and the other minister shall be appointed by the president on the advice of the prime minister. तो भैया प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करेगा प्रेसिडेंट। अभी मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रेसिडेंट अपनी मर्जी के हिसाब से किसी को भी प्राइम मिनिस्टर नहीं अपॉइंट कर सकता, उसको एक सेट पैटर्न के हिसाब से प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करना पड़ेगा। लोकसभा में जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है उसके हेड को प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करना पड़ेगा, और अगर पॉलिटिकल पार्टी में क्लियर मेजॉरिटी नहीं है तो प्रोसीजर को मैंने बहुत डिटेल में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की वीडियोस में कवर किया है, वहां जाके देखें, यहाँ पे रिपीट नहीं करूंगा, यहाँ पे सिर्फ इस टॉपिक से रिलेटेड बात करनी है। ओके, उसके बाद जो दूसरे मिनिस्टर्स हैं वो प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा on the advice of prime minister. Prime minister के पास ताकत है कि वो अपने कैबिनेट में जिसको भी मिनिस्टर रखना चाहे उसको मिनिस्टर रख सकता है, उस मिनिस्टर का नाम प्राइम मिनिस्टर बताएगा प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट को उन्हीं को अपॉइंट करना है, ठीक है। तो अपने कैबिनेट को चुनने में प्राइम मिनिस्टर के पास पूरी आज़ादी है।
बी और सी पॉइंट मैं आपको पहले समझा चुका हूं, अभी इसको नहीं देख रहे हैं। फिर आर्टिकल 75 में कुछ और चीजें निकल के आती हैं। जो टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स हैं आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर, वो 15% ऑफ द लोकसभा की मेंबरशिप से ज्यादा नहीं हो सकते। ये जो प्रोविजन है इसको नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 से हमारे संविधान में जोड़ा गया है। तो ये अमेंडमेंट एक्ट क्या बोलता है कि ओवरऑल जितनी भी स्ट्रेंथ है लोकसभा की, उस स्ट्रेंथ के 15% से ज्यादा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं हो सकते प्राइम मिनिस्टर को मिला के। उसके बाद इसी नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 2003 के थ्रू कुछ और चीजें हुई हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो आइदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, अभी इनका कोई मेंबर अगर on grounds of defection, anti defection law दे रखा है ना हमारा tenth schedule of the Indian constitution में, तो एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर अगर कोई पर्सन डिस्क्वालीफाई हो जाता है to be a member of Lok Sabha और राज्यसभा, तो उस केस में वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा मिनिस्टर बनने के लिए भी। तो मान लीजिए कोई सेंट्रल कैबिनेट में और एंटी डिफेक्शन लॉ के चलते वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ही नहीं रहता है, ना राज्यसभा का मेंबर रहता है ना लोकसभा का मेंबर रहता है। और मैं आपको एक चीज बता दूं, मिनिस्टर किसी भी हाउस से चुने जा सकते हैं। लोकसभा के मेंबर्स को भी मिनिस्टर बनाया जा सकता है, राज्यसभा के मेंबर्स को भी मिनिस्टर बनाया जा सकता है। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर छोड़ दो, हमारे प्राइम मिनिस्टर राज्यसभा से रह चुके हैं, तो इंदिरा गांधी जी राज्यसभा से थी, एच डी देवेगौड़ा जी राज्यसभा से थे, मनमोहन सिंह जी राज्यसभा से थे। तो बाद में इंदिरा गांधी जी लोकसभा से जीत गई थी, लेकिन शुरुआत से वो राज्यसभा से ही एमपी बनी थी। तो कुल मिला के बात यह है कि एंटी डिफेक्शन प्रोसीडिंग्स के चलते अगर आपकी पार्लियामेंट की मेंबरशिप जाती है तो आप मिनिस्टर के लिए भी डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, आप मिनिस्टर भी नहीं बनो रहोगे अगर आप पहले हो तो। ओके, उसके बाद minister shall hold office during the pleasure of the president. अभी जो चौथा पॉइंट लिखा है Laxmikanth में आपके कि ministers hold office during the pleasure of the president, ये एक्चुअली में प्रेसिडेंट की प्लेजर नहीं है, यानी कि प्राइम मिनिस्टर जब चाहे वो प्रेसिडेंट को बोलेगा कि भाई ये जो मिनिस्टर है ये मेरी बात नहीं मान रहा या मेरे से डिसएग्री कर रहा है, तो मैं इसको इसकी पोजीशन से हटाना चाहता हूँ, आप एक काम करो आप इसको इसकी पोजीशन से हटा दो, तो प्रेसिडेंट उसको हटा देगा। इसलिए बोला जाता है कि minister shall hold office during pleasure of the president. फिर council of minister shall be collectively responsible to the Lok Sabha. तो भैया जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं वो किसको रिस्पॉन्सिबल है? लोकसभा को। तो भले ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में कोई एक ऐसा मेंबर हो जो कि राज्यसभा का हो और वो मिनिस्टर के अंदर बैठा हो, लेकिन ओवरऑल ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बॉडी है ये लोकसभा को रिस्पॉन्सिबल होगी। क्योंकि आप देखो हर पांच साल में जनरल इलेक्शंस के थ्रू चुन के जो बॉडी आ रही है वो कौन सी है? वो लोकसभा है। मिनिस्टर को ओथ कौन एडमिनिस्टर करता है? तो प्रेसिडेंट ओथ करता है, oath of office and secrecy. तो मिनिस्टर भी सीक्रेसी की ओथ करता है। सीक्रेसी की ओथ मतलब एज अ मिनिस्टर उसकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसकी जो भी ड्यूटीज़ हैं वो उसको निभानी है, और उन ड्यूटीज़ के दौरान कोई ऐसी कॉन्फिडेंशियल बात है तो वो किसी को लीक नहीं कर सकता, किसी को बता नहीं सकता। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हाँ, उसकी ड्यूटी बोलती है कि हाँ भाई आप नेशन को एड्रेस करिए किसी पर्टिकुलर चीज़ पे, आप चीज़ों को देश को बताइए। ओके, तो कल के आप कह सकते हो कि मान लीजिए डिफेंस मिनिस्टर हमारे राजनाथ सिंह जी, तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी को नेशन को एड्रेस करना है गलवान वैली में जो इंसिडेंट हुआ उसके बारे में बताने के लिए, तो राजनाथ सिंह जी आपके सामने बता सकते हैं। ओके, कल की डेट में मान लीजिए चाइना के साथ जंग छिड़ने की स्थिति आ जाती है तो उससे पहले ही जो डिफेंस मिनिस्टर है या प्राइम मिनिस्टर वो नेशन को एड्रेस करेंगे। लेकिन अभी गलवान वैली में क्लैश हुई, हमारे कितने सोल्जर्स मरे, कितना एरिया में क्या निगोशिएशंस चल रहे हैं, अभी ये सब बातें भैया सबको नहीं बताई जा सकती, ये सीक्रेट रखी जाती हैं। तो इन सब बातों को सीक्रेट रखने के लिए एक ओथ ऑफ सीक्रेसी साइन कराई जाती है इनसे। समझ गए होगे आप मैं आपको क्या पॉइंट कहना चाह रहा हूँ। क्योंकि ये जो मिनिस्टर्स हैं वो पूरे देश से रिलेटेड सेंसिटिव डिसीजंस लेते हैं। अभी ये सेंसिटिव डिसीजंस ले रहे हैं तो सेंसिटिव चीज़ें सबको तो बताई नहीं जा सकती हैं, तो इनको ओथ ऑफ सीक्रेसी साइन करनी है। उसके बाद देखिए, एक पर्सन मान लीजिए पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है ना, लोकसभा का मेंबर है ना राज्यसभा का मेंबर, तो क्या आप उसको मिनिस्टर बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हो। जब आप एक ऐसा पर्सन जो लोकसभा और राज्यसभा का मेंबर नहीं है उसको प्राइम मिनिस्टर बना सकते हो, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तो बना ही सकते हो, बशर्ते मिनिस्टर बनने के छह महीने के अंदर अंदर या तो वो लोकसभा का मेंबर बन जाए या वो राज्यसभा का मेंबर बन जाए। कभी वो लोकसभा का मेंबर सॉरी राज्यसभा का मेंबर नॉमिनेशन से बन रहा है, ठीक है, या फिर इलेक्शन से बन रहा है, वो एक अलग चीज़ है। देखिए लोकसभा में अभी एंग्लो इंडियन वाला कोटा तो हट गया है, ठीक है, तो 543 सीट हैं, ऑलमोस्ट सारी की सारी इलेक्टेड हैं, मतलब सारी ही इलेक्टेड सीटें हैं। नॉमिनेटेड सीटेड की बात की जाए, नॉमिनेटेड सीटों की बात की जाए तो राज्यसभा होता है। राज्यसभा में आपको पता है कि 12 सीटें जो लोगों ने सोशल साइंस के फील्ड में, आर्ट के फील्ड में, साइंस एंड टेक के फील्ड में कुछ बहुत ही बड़ा काम किया, एक्सेप्शनल एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम किया, उनको राज्यसभा का मेंबर बनाया जा सकता है। तो जो 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं ना, उनमें से भी मिनिस्टर बनाया जा सकता है। जो सैलरीज हैं, अलाउंसेज हैं मिनिस्टर की, उनको कौन डिटरमिन करेगा? पार्लियामेंट डिटरमिन करेगा। अब आ जाते हैं हम लोग आर्टिकल 77 पे, conduct of business of the government of India. देखिए सबसे पहली चीज, all executive action of the government of India shall be express to be taken in the name of the president. भैया चाहे एग्जीक्यूटिव एक्शन हो चाहे लेजिस्लेटिव एक्शन हो, अभी चलो लेजिस्लेटिव एक्शन की बात नहीं हो रही, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव एक्शन की बात हो रही है। तो कल की डेट में आप देखो, कल की डेट में 2014 का एग्जाम्पल देता हूँ, प्लानिंग कमीशन को हटा दिया, किसी भी तरीके के लेजिस्लेटिव एक्शन की जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि प्लानिंग कमीशन खुद ही एक एग्जीक्यूटिव बॉडी थी। इसकी जगह आपने बना दिया नीति आयोग, नीति आयोग भी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तो इस नीति आयोग को बनाने में कोई लेजिस्लेचर में आपको एक्ट पास कराना पड़ा? नहीं, एक्ट पास कराना पड़ा। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने डिसीजन लिया, नीति आयोग बनाया, इस नीति आयोग को बनने वाला एक चिट्ठा प्रेसिडेंट के पास गया, प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया। तो नीति आयोग किसकी स्टैम्प से बना? प्रेसिडेंट की स्टैम्प से बना।
इस तरीके से जितने भी एग्जीक्यूटिव एक्शन है और एग्जीक्यूटिव एक्शन क्या होते हैं, मैंने कम से कम नहीं तो 2000 बार अब तक आपको बताया होगा Laxmikanth में बता रखा है। तो एग्जीक्यूटिव एक्शन किसके नाम में लिए जाते हैं? प्रेसिडेंट के नाम पे। हालांकि जो लेजिस्लेटिव एक्शन है वो भी प्रेसिडेंट के नाम पे लिए जाते हैं। तो लोकसभा राज्यसभा से बिल पास होगा तो प्रेसिडेंट के साइन के बिना लॉ नहीं बनेगा। उसके बाद कुछ शब्द हैं, कुछ स्टेटमेंट्स हैं, ये स्टेटमेंट्स ब्रिटिश कॉलोनियल एक्ट्स के समय से चले आ रहे हैं हमारे संविधान में, इनको भी पढ़ लीजिए एक बार। Orders and other instruments name made and executed in the name of the president shall be authenticated in such manner as may be specified in rules to be made by president. दूसरा, president shall make rules for the more convenient transaction of the business of the government of India and for the allocation among ministers of the said business. ये जो दूसरा और तीसरा पॉइंट है ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। देखिए, प्रेसिडेंट समय समय पे कुछ ऑर्डर्स निकालेगा, कुछ इंस्ट्रूमेंट्स निकालेगा। इंस्ट्रूमेंट्स मतलब एक ऐसे मैकेनिज्म जिसके थ्रू आप गवर्नेंस को चलाओगे। अभी ये ऑर्डर और ये इंस्ट्रूमेंट किस तरीके से अप्लाई होंगे, किस तरीके से इनका रियल टाइम एप्लीकेशन होगा, किस तरीके से इनके अंदर जो भी नियम कानून लागू किए जाएंगे उनको ऑथेंटिकेट किया जाएगा, वो सब इन ऑर्डर्स में लिखा होगा। ओके, तो ये चीज मैं आपको पहले बता चुका हूं कि orders and other instruments made and executed in the name of the president shall be authenticated in such manner as specified in the rules. कि भैया प्रेसिडेंट ने कोई ऑर्डर और इंस्ट्रूमेंट निकाला है और उस इंस्ट्रूमेंट में लिखा है कि प्रेसिडेंट के इन नीचे जो अथॉरिटी है, सबऑर्डिनेट जो अथॉरिटी है, वो अगर कोई नियम कानून निकालती है तो उसके पास वो नियम कानून निकालने की ताकत है कि नहीं है, वो किस तरीके से काम करेगी, क्या उसका, उसके ऊपर कौन से रूल्स अप्लाई होंगे, ये सब प्रेसिडेंट के ओरिजिनल ऑर्डर में लिखा होगा, उसके हिसाब से इसको ऑथेंटिकेट किया जाएगा। बोल बच्चन बातें। उसी तरीके से तीसरा पॉइंट क्या बोलता है कि भैया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रॉपर तरीके से काम कर सके, बिजनेस कर सके, उसके लिए प्रेसिडेंट रूल्स बनाएगा और मिनिस्टर्स के बीच में बिजनेस को बांटेगा। हालांकि मिनिस्टर्स के बीच में जो बिजनेस को बांटने वाला पॉइंट है तीसरे नंबर में, ये एक्चुअली में ताकत प्राइम मिनिस्टर की है। फाइनली आ जाते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के रिस्पेक्ट में ड्यूटीज ऑफ प्राइम मिनिस्टर। ये एक्चुअली में वही आर्टिकल है दोस्तों जिनको मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, चूंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स से रिलेटेड बातें बतानी इसलिए दोबारा देख रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या बता रखा है, it is the duty of the prime minister क्या, to communicate to the president all decisions of the Council of Ministers related to the administration of the affairs of the union and proposals for legislation. यानी कि यूनियन की में एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सेंटर मान लीजिए कल की डेट में कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर निकालता है, या फिर सेंटर मान लीजिए प्लान कर रहा है कि हाँ भाई ये लेजिस्लेशन हम लोग लोकसभा में या राज्यसभा में इंट्रोड्यूस करेंगे, तो अभी इस केस में council of ministers headed by prime minister ने कोई डिसीजन लिया है तो उस डिसीजन के बारे में प्रेसिडेंट को बताया जाएगा। ये किसकी ड्यूटी है? प्राइम मिनिस्टर की। लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के लिए? क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का नाम आया है यहाँ पे।
फिर बी में क्या दे रखा है, to furnish such information relating to the administration of the affairs of the union and the proposals for legislation as the president may call for. यानी कि अब देखिए यूनियन के अफेयर से रिलेटेड जो भी डिसीजन होंगे और जो भी लेजिस्लेशन के प्रपोजल्स होंगे, ऐसा तो है नहीं कि पीएम अकेले ले लेगा। इंदिरा गांधी जी के समय पे जब इमरजेंसी लगी थी उस समय पे प्राइम मिनिस्टर इतनी ताकतवर थी कि किसी भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की चलती नहीं थी, बट अब ऐसा नहीं है। अब भैया प्राइम मिनिस्टर जो भी मेजर डिसीजंस लेते हैं उससे पहले काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से बात करते हैं, तो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और उसके बाद तीसरा point, if the president so requires to submit for the consideration of the council of ministers any matter which a decision has been taken by a minister but which has not been considered by the council. यानी प्रेसिडेंट क्या बोल रहा है कि भाई आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में से किसी एक मिनिस्टर ने डिसीजन ले लिया है, अब इस डिसीजन में मुझे कुछ प्रॉब्लम नजर आ रही है, आप एक काम करो इस डिसीजन को पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के सामने डिस्कस करो। तो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का इंपॉर्टेंट रोल आ गया कि मान लीजिए किसी एक इंडिविजुअल मिनिस्टर ने डिसीजन लिया है तो उस केस में जो भी डिसीजन है उसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के सामने रखा जा सकता है बहस के लिए। तो कहीं ना कहीं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का एक जॉइंट एफर्ट यहाँ निकल के आता है। और फाइनली बात करते हैं आर्टिकल 88, rights of ministers as respects the house. देखिए हर मिनिस्टर के पास हाउस में बोलने की ताकत है, प्रोसीडिंग्स ऑफ द हाउस में पार्ट लेने की ताकत है, any joint sitting of the house में पार्ट लेने की ताकत है, एनी कमिटी जिसका वो मेंबर है। अब देखिए joint sitting of the house होगी तो वहाँ पे लोकसभा राज्यसभा सबके मेंबर बैठे होंगे, तो वहाँ पे वो मिनिस्टर खड़ा हो सकता है, बोल सकता है, उसकी प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकता है। प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट करने का मतलब है कि भैया वो क्वेश्चन पूछ सकता है क्वेश्चन आवर के दौरान, जीरो आवर के दौरान, ठीक है, वो बोलने की परमिशन ले सकता है, राइट टू स्पीक, तो बहुत सारी चीजें होती है, वोट डाल सकता है रेजोल्यूशंस पे। और मान लीजिए किसी कम्युनिटी ऑफ द पार्लियामेंट का किसी भी मेंबर को अगर मेंबर बनाया जाता है तो उस केस में वो कमेटी ऑफ पार्लियामेंट की भी जो प्रोसीडिंग्स है उसमें भी पार्टिसिपेट करेगा। ओके, तो ये चीजें हैं यहाँ पे। लेकिन एक बात याद रखिए, जो मिनिस्टर है वो किसी कम्युनिटी का हेड नहीं कर सकता। ओके, तो भाई मिनिस्टर को राइट टू स्पीक है, हाउस में प्रोसीडिंग से वो पार्टिसिपेट कर सकता है, किसी भी joint sitting of the house की प्रोसीडिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है, वो तो खैर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और कोई कमेटी ऑफ पार्लियामेंट जिसमें उसको एक मेंबर बनाया गया उसमें भी वो पार्टिसिपेट कर सकता है, बट वो वोट करने के लिए एंटाइटल नहीं होगा। ओके, अब बात करते हैं किसकी, nature of advice by ministers. क्या है भाई ये nature of advice by ministers, यहां लिख देता हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
आर्टिकल 74 में साफ-साफ लिख रखा है कि भैया council of ministers with the prime minister at the head aid करेगा और एडवाइस करेगा प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट जो कुछ भी करेगा वो इस council of minister headed by prime minister के हिसाब से करेगा। इसके बारे में स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं दो एक्ट्स में। एक है आपका फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976, एक है आपका फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978। अभी इसमें इंस्ट्रक्शंस क्या दिए गए हैं ये मैं आपको क्लियर कर बताता हूँ। देखिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 ने क्या बोला कि भैया अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने कोई एडवाइस दी है प्रेसिडेंट को तो प्रेसिडेंट को वो माननी ही है, प्रेसिडेंट के पास और कोई चॉइस नहीं है। Forty second amendment act 1976 emergency के दौरान कांग्रेस सरकार ने लागू किया था। बाद में आया forty fourth amendment act 1978। Forty fourth amendment act 1978 ने क्या बोला कि देखिए अगर प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को ये बोलता है कि देखिए ये जो आपने मेरे को एडवाइस दिया है इस एडवाइस को मैं वापस आपके पास भेज रहा हूं, आप एक बार इस एडवाइस को रिकंसीडर करो, तो उस केस में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो इस एडवाइस को रिकंसीडर करेगा। लेकिन रिकंसीडर करने के बाद अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उसी एडवाइस को वापस भेज देते हैं प्रेसिडेंट के पास तो प्रेसिडेंट को मानना पड़ेगा। और यहाँ पे जो भी एडवाइस दी है मिनिस्टर ने उसको किसी कोर्ट में इंक्वायर नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो मिनिस्टर्स का प्रेरोगेटिव है, ये उनकी ताकत है। मैंने शुरुआत में बताया जुडिशरी का इंटरफेरेंस नहीं हो सकता एग्जीक्यूटिव में। तो इससे एक इंटीमेट और कॉन्फिडेंशियल रिलेशनशिप निकल के आता है प्रेसिडेंट और मिनिस्टर्स के बीच में, और कहीं ना कहीं देश के एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस को चलाने के लिए ये कॉन्फिडेंशियल रिलेशन जरूरी है, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड हर बात को देश को बताया नहीं जा सकता और वो सही भी नहीं है, क्योंकि हर बात अगर बताई जाने लगे डेमोक्रेसी में तो काम ठप्प पड़ जाएगा, किसी ना किसी को किसी भी चीज से प्रॉब्लम होती ही है। उसके बाद 1971 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि मान लीजिए लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है, तो भले ही लोकसभा डिसॉल्व हो जाए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को नहीं हटाया जाएगा। क्यों काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को नहीं हटाया जाएगा? अगर आप काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हटा दोगे तो कौन चलाएगा राज? इसलिए जब तक नई लोकसभा चुन के नहीं आती और नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं बनती तब तक पुरानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स काम करती रहेंगी। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 74 में साफ-साफ लिखा है कि प्रेसिडेंट किसके हिसाब से काम करेगा, aid and advice of the council of ministers headed by prime minister के हिसाब से काम करेगा। और भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही नहीं रहेंगी तो प्रेसिडेंट एडवाइस कौन देगा? और एक बात है, प्रेसिडेंट को जो एडवाइस मिल रही है ना वो प्रेसिडेंट को माननी ही माननी है। और जहां जहां भी संविधान में लिखा है कि अगर प्रेसिडेंट सेटिस्फाई है, satisfaction of president, satisfaction of president, तो जहां जहां भी संविधान में सेटिस्फैक्शन ऑफ प्रेसिडेंट लिख रखा है वो एक्चुअली में प्रेसिडेंट का पर्सनल सेटिस्फैक्शन नहीं है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस है। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स अगर किसी चीज को लेके प्रेसिडेंट को ये बोल रहे हैं कि भाई आप ये करिए, तो प्रेसिडेंट वो करेगा और वहां पे प्रेसिडेंट का सेटिस्फैक्शन माना जाएगा। समझ गए? तो भाई सीधी बात है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास ये ताकत है कि जैसा वो प्रेसिडेंट को करने को बोलेंगे वैसा प्रेसिडेंट करेगा। पर्सनल की सेटिस्फैक्शन उसकी पर्सनल सेटिस्फैक्शन नहीं है।
और फाइनली आते हैं भाई आपके अपॉइंटमेंट ऑफ मिनिस्टर्स पे। हम यहाँ पे एक क्रोनोलॉजी में चल रहे हैं, वैसे तो मैं आपको अपॉइंटमेंट ऑफ मिनिस्टर्स पहले बता चुका हूँ, लेकिन फिर से आ गया है तो मैं फिर से बता देता हूँ, एक बार फिर से रिपीट हो जाएगा। प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। बाकी सारे मिनिस्टर्स को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। किसके एडवाइस पे? प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे। जिन मिनिस्टर्स का नाम लेंगे प्राइम मिनिस्टर वही अपॉइंट करे जाएंगे प्रेसिडेंट के द्वारा। प्रेसिडेंट अपने हिसाब से किसी को भी अपॉइंट नहीं कर सकते। एक मिनिस्टर लोकसभा से भी हो सकता है, एक मिनिस्टर राज्यसभा से भी हो सकता है। अगर वो लोकसभा राज्यसभा दोनों का मेंबर नहीं तो भी मिनिस्टर बन सकता है, बशर्ते मिनिस्टर बनने के छह महीने के अंदर अंदर उसको either house of the parliament का मेंबर बनना है, तो चाहे वो इलेक्शन से बने चाहे वो नॉमिनेशन से बने। मैंने आपको बताया ना कि अगर वो राज्यसभा का मेंबर बनना है तो चाहे वो नॉमिनेटेड हो चाहे वो इलेक्टेड हो, बस वो राज्यसभा का मेंबर होना चाहिए। और एक ऐसा मिनिस्टर जो किसी एक हाउस ऑफ पार्लियामेंट में है, उसके पास ये ताकत है कि वो दूसरे हाउस ऑफ पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स में बोल कर सक, बोल सकता है, बट वो वहां वोट नहीं कर सकता। तो मान लीजिए कि भैया राजनाथ सिंह जी लखनऊ से एमपी बन के राज्यसभा में इस सॉरी लोकसभा में इस समय पे डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मेंबर हैं। अभी कल की डेट में अगर डिफेंस से रिलेटेड चीजों पे सवाल पूछा जाएगा राज्यसभा में, तो भाई डिफेंस मिनिस्टर को जाके वहां पे बोलना पड़ेगा, प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो राजनाथ सिंह जी के पास ये ताकत है, और बाकी जितने भी सीओएम है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, उनके पास ये ताकत है कि वो जिस हाउस के मेंबर हैं उसके अलावा दूसरे हाउस में जाके बोल सकते हैं, उसकी प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन दूसरे हाउस में अगर वोटिंग होगी तो उसमें वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। वोटिंग एक मिनिस्टर उसी हाउस में पार्टिसिपेट करेगा जिस हाउस का वो मेंबर है। तो यहाँ पे हम खत्म करते हैं दोस्तों अपने डिस्कशन को। आई होप को सीखने को मिला होगा। Thank you for watching. अगली वीडियो में oath and salary of the ministers के बारे में बात करेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मिनिस्टर्स के बारे में बात करेंगे, जहाँ पे collective responsibility of the ministers, individual responsibility of the ministers और मिनिस्टर्स की कोई लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये बात करेंगे। Composition of the council of ministers देखेंगे। तो आगे की वीडियो में ये आने वाला। Thank you for watching, have a great day.